नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके channel one nation one exam पर। तो दोस्तों, आज दिनांक है एक अक्टूबर और आज के प्रकाशित खबरों की बात करें तो आज आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मथुरा के एक केंद्र की गणित विषय की परीक्षा हुई रद्द। डीएलएड पर्चा लीक प्रकरण अब तक छियालीस डायट प्राचार्यों ने भेजी रिपोर्ट। इसके अलावा यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी डीएलएड के चौथे सेमेस्टर की परीक्षा के दौरान कई जिलों में नकल और पर्चा वायरल होने के मामले में सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय कुमार उपाध्याय जी ने सभी डायट प्राचार्यों से रिपोर्ट मांगी थी, जैसा कि मैंने एक लास्ट वीडियो में आपको इन्फॉर्म भी किया था। बृहस्पतिवार को छियालीस जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान यानी डायट के प्राचार्यों ने रिपोर्ट परीक्षा नियामक प्राधिकारी को भेज दी है। इसी आधार पर मधुरा मथुरा के एक केंद्र पर मंगलवार को हुई गणित की परीक्षा निरस्त कर दी गई है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने बताया है कि बृहस्पतिवार शाम तक छियालीस जिला से रिपोर्ट आ गई थी। इसके आधार पर मथुरा के एक केंद्र पर मंगलवार को गणित के पर्चे के दौरान नकल की बात सामने आई है। इस मामले में एफआईआर भी दर्ज हुई है। यहाँ की परीक्षा निरस्त कर दी गई है। परीक्षा की तिथि बाद में घोषित की जाएगी। शेष जिला से डायट प्राचार्य और केंद्र व्यवस्थापकों की जो रिपोर्ट मिली है, उसमें परीक्षा केंद्र के अंदर नकल की बात सामने नहीं आई है। यानी इसके अलावा और भी कहीं भी नकल की सा, बात सामने नहीं आई है। शेष जिला की रिपोर्ट का इंतज़ार है। सूबे के अड़सठ जिलों में डीएलएड चौथे सेमेस्टर की परीक्षा 27 सितंबर को शुरू हुई थी और बुधवार को संपन्न हो गई। इसके अलावा इसी से रिलेटेड यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, प्रयागराज डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर परीक्षा के दौरान गणित का पेपर लीक होने से मथुरा के एक केंद्र की परीक्षा लीक होने पर मथुरा के केंद्र की एक परीक्षा निरस्त कर दी गई है। निरस्त की गई परीक्षा नए सिरे से कराई जाएगी। परीक्षा की तारीख उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से जल्द घोषित की जाएगी। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय कुमार उपाध्याय जी के अनुसार मथुरा के एक केंद्र पर गणित का पेपर लीक होने का मामला सामने आया है, जिसकी एफआईआर दर्ज कराई गई है। वहां की परीक्षा निरस्त कर दी गई है। अभी तक रिपोर्ट में किसी केंद्र के अंदर पेपर लीक होने की बात सामने नहीं आई है और कुछ जिलों की रिपोर्ट आनी है। ठीक है, यानी सिर्फ मथुरा के एक एक केंद्र की परीक्षा फिर से होगी। इसके अलावा कहीं पे भी नकल नहीं हुई है, तो बाकी कहीं की भी पेपर दोबारा नहीं होंगे। इसके अलावा लास्ट लाइन में देख सकते हैं लिखा हुआ है अभी कुछ ज़िलों की रिपोर्ट आनी है। ठीक है, तो यही वीडियो थी, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर क्लिक अवश्य करें। धन्यवाद दोस्तों।